कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e-pathshala classes को और करिए अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय 16 सामाजिक सेवाएं। देखिए, ये जो आपका सामाजिक सेवा वाला टॉपिक है ये सीजीपीएससी प्री और व्यापम के हिसाब से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इससे क्वेश्चन पूछे जाने, जाने की संभावना एकदम न के बराबर है। लेकिन ये जो है सीजीपीएससी मेंस आंसर राइटिंग के हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें हमारे प्रदेश में चल रही विभिन्न योजना और उससे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट है। देखिए, ये जो आपका जो इसमें हम जो योजनाएं पढ़ेंगे ये हमारे प्रदेश में काफी पहले से चली आ रही है। इन योजनाओं में हमें हर साल जो आपका वित्तीय वर्ष है, जैसे हम आपका इकोनॉमिक सर्वे पढ़ रहे हैं, इकोनॉमिक सर्वे 2021-22, तो पिछले वित्तीय वर्ष में इस योजना के अंतर्गत कितने लाभान्वित हुए, कितने हितग्राही थे, ये आंकड़े हमें इसमें एड ऑन करना पड़ता है। ठीक है, तो थोड़ा सा सिलेबस का हिस्सा है, कवर करेंगे, ध्यान समझते हुए चलिएगा। अध्याय 16 सामाजिक सेवाएं, सबसे पहले नंबर पर है आपका सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना। सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना, अब ये सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना है क्या, ध्यान समझिएगा। इसका उद्देश्य है गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन कर रहे निशक्तजन व्यक्ति तथा बौने व्यक्ति। यानी कि पहला तो आपसे यह प्रश्न पूछ सकता है कि प्रदेश में चल रही सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना का संबंध किनसे है या उसके लाभार्थी कौन होंगे, वो होंगे आपके निशक्तजन व्यक्ति यानी कि हैंडीकैप्ड, विकलांग और बौने व्यक्ति जिनका कद छोटा होता है। उन्हें आर्थिक सहायता प्रदान करके सम्मानपूर्वक जीवन जीने, सम्मानपूर्वक जीवन व्यापन हेतु सहयोग प्रदान करना, यह इसका मुख्य उद्देश्य है। अब इस योजना के अंतर्गत पात्र कौन होंगे? पहला, छत्तीसगढ़ का मूल निवासी हो, 6 से 17 वर्ष आयु वर्ग के निशक्त बच्चे जो है इसके लिए पात्र होंगे। 18 वर्ष या उससे अधिक आयु के सामान्य निशक्त व्यक्ति पात्र होंगे, बौने व्यक्ति इसके अंतर्गत पात्र होंगे। देखिए, छत्तीसगढ़ का मूल निवासी हो, दूसरा 6 से 17 वर्ष आयु वर्ग के निशक्त बच्चे पात्र होंगे। लेकिन इसमें अपात्र कौन होगा? जिसमें 6 से 14 वर्ष आयु वर्ग के निशक्त बच्चे जो आपके अध्ययनरत नहीं है, यानी कि स्कूलों में पढ़ नहीं रहे हैं, वो इसके लिए पात्रता नहीं होगी उनकी। ठीक है, अब देखिए यहां ये मत बोलिएगा कि यहां 6 से 17 लिखा है, यहां से 6 से 14 लिखा है करके। ये कंडीशन है कि 6 से 14 वर्ष के बीच के अगर आयु का है और वो इस योजना का लाभ लेना चाह रहा है, लेकिन अगर वो अध्ययनरत नहीं है तो उसे पात्र नहीं समझा जाएगा। ठीक है, इस योजना के अंतर्गत 350 रुपए प्रति माह प्रदान किया जाता है। ये राज्य शासन की योजना है। पूरा का पूरा जो आपका व्यय का वहन जो है ये राज्य शासन के द्वारा किया जाता है, 350 रुपए प्रति माह। वित्तीय वर्ष 2020-21 में 4.69 लाख हितग्राहियों, हितग्राही जो है इसके अंतर्गत लाभान्वित हुए। 4.69 लाख लाभार्थी इस योजना का लाभ लिए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका सुखद सहारा योजना, ठीक है, सुखद सहारा योजना। अब ये सुखद सहारा योजना क्या है, इसका उद्देश्य देखिए जितनी भी योजनाएं हैं ना, ये सभी के सभी गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन, जैसे इससे पहले वाली भी जो योजना थी वो भी गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले ही लोगों के लिए है। गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाली विधवा एवं परित्यक्त महिलाओं को आर्थिक सहायता प्रदान कर सम्मानपूर्वक जीवन व्यापन करने हेतु सहयोग प्रदान करना। विधवा महिला यानी कि जिसके पति की मृत्यु हो चुकी है, परित्यक्त महिला यानी कि ऐसी महिला जिसके पति ने उसका त्याग कर दिया है, यानी कि पति ने छोड़ दिया है, वो कहलाएगा आपकी, वो कहलाएगी आपकी परित्यक्त महिला, यानी कि पति जीवित है लेकिन पति ने उसे छोड़ दिया है, उसे इस योजना का लाभ मिलेगा। इसके अंतर्गत पात्र कौन होंगे? 18 से उनचालीस वर्ष आयु वर्ग की विधवा महिला, 18 वर्ष या उससे अधिक आयु की परित्यक्त महिला और परित्यक्त महिला जो है इस योजना के पात्र होंगे। विधवा महिला, देखिए विधवा महिला का जो आपका एज ग्रुप है ना, ये 18 से उनचालीस वर्ष आयु वर्ग रखा गया है। उसके बाद जो है उन्हें दूसरी योजना का लाभ मिलता है, 40 वर्ष के बाद उन्हें दूसरी योजना, आगे हम देखें, ठीक है, दूसरी योजना का लाभ मिलेगा। और 18 या वर्ष या उससे अधिक आयु वर्ग की परित्यक्त महिला, उन्हें इस योजना का लाभ मिलेगा। इसमें जो है तीन सौ रुपए प्रति माह प्रदान किया जाता है और सारा का सारा जो वहन है व्यय का, वो वहन करती है राज्य सरकार, यानी कि ये राज्य शासन की योजना है। अगर हम बात करें इस योजना के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2020-21 में 2.19 लाख हितग्राही लाभान्वित हुए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है योजना निशक्त जन। देखिए हैंडीकैप जो आपके विकलांग है, दिव्यांग है, उनके लिए योजना है। उनके निशक्त जन व्यक्तियों को सामाजिक पुनर्वास एवं उन्हें स्वावलंबी बनाना, ये इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। इसमें 18 से 45 वर्ष आयु की निशक्त महिला तथा 21 से 45 वर्ष आयु के निशक्त जन पुरुष जो आयकर दाता श्रेणी में नहीं आते, आयकर दाता श्रेणी यानी कि इनकम टैक्स, ठीक है, आईटीआर फाइल नहीं करते, आयकर दाता श्रेणी में नहीं आते, वो जो है इस योजना के लाभार्थी होंगे। प्रावधान क्या है, जो निशक्त जन है उन्हें विवाह के उपरांत जोड़े में एक व्यक्ति निशक्त होने पर, यानी कि जो विवाह हो रहा है उसमें मान लीजिए दूल्हा निशक्त है और जो दुल्हन है वो ठीक है, और जो आपके ये भी कंडीशन हो सकता है कि दूल्हा सही है और जो दुल्हन है वो निशक्त है, तो उसमें क्या बोला जा रहा है कि जोड़े में से एक व्यक्ति अगर निशक्त होने पर उन्हें पचास हजार रुपए तथा दोनों यानी कि वर वधु दोनों ही एक लाख रुपए की सहायता प्रदान की जाएगी। यह है आपका जन विवाह प्रोत्साहन। नेक्स्ट देखिए, गांधी वृद्धावस्था पेंशन योजना। देखिए इंदिरा गांधी पेंशन योजना, इसकी शुरुआत हुई थी 1 अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे से संचालित है ये योजना हमारे प्रदेश में। गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले वृद्ध जनों को आर्थिक सहायता प्रदान करना, गरीबी रेखा के नीचे। अब देखिए उन्हें आर्थिक सहायता प्रदान करना ताकि वो सम्मानपूर्वक जीवन यापन कर सके। इसमें 60 वर्ष या उससे अधिक आयु वर्ग के वृद्ध जन जो है इसके लिए पात्र होंगे, ठीक है। 60 वर्ष प्लस होना चाहिए, होना चाहिए, ठीक है। 60 वर्ष से अगर उनका अधिक आयु है तो उन्हें जो है इस योजना का लाभ मिलेगा।
अगर आपका 60 टू 79 आयु वर्ग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, आपका 60 से लेकर के उन्नीस उस आयु वर्ग में और 80 वर्ष से अगर अधिक आयु वर्ग में है कोई वृद्ध तो उन्हें साढ़े छह सौ रुपए प्रति माह इस योजना के अंतर्गत, ठीक है। इस पेंशन में जो है राज्यांश, ये पहली बात तो ये केंद्र सरकार की योजना है, इसमें राज्य की जो भागीदारी है वो रहती है डेढ़ सौ रुपए, ठीक है, यानी कि शासन का होगा और बचा हुआ जो दो दो सौ रुपए है वो केंद्र सरकार वहन करेगी, ठीक है। ये है ये योजना, ठीक। नेक्स्ट देखिए, देखिए इसमें हम जितनी भी योजनाएं पढ़ रहे हैं ना, ये बहुत पुरानी योजनाएं हैं। राष्ट्रीय परिवार सहायता योजना, देखिए राष्ट्रीय परिवार सहायता योजना वही गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन करने वाले परिवार के ऐसे सदस्य की मृत्यु होने पर जिसकी कमाई से ही अधिकांश परिवार का गुजारा चलता था, यानी कि यानी कि परिवार का मुखिया जो परिवार के खर्चे संभालता था, अगर उसकी मृत्यु हो जाए, यानी कि पूरी की पूरी डिपेंडेंसी उस व्यक्ति के ऊपर थी, उसकी मृत्यु हो जाए तो ऐसे होगा उसके वारिस को, वारिस मुखिया को जो है आर्थिक सहायता प्रदान किया जाएगा। यानी कि जिसकी मृत्यु हो गई है, जिसके ऊपर पूरा परिवार डिपेंड करता था, जिससे पूरा घर चलता था, अगर उसकी मृत्यु हो गई तो उस परिवार में अगला कोई व्यक्ति जो है उसका वारिस मुखिया बनेगा, उसे जो है आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, ठीक है। परिवार के मुखिया की मृत्यु होने पर वारिस मुखिया को आर्थिक सहायता इसमें दी जाती है। ध्यान दीजिएगा, मृतक की आयु मृतक दिनांक को 18 वर्ष से अधिक तथा चाहिए, यानी कि क्राइटेरिया क्या है कि 18 से लेकर के 60 के बीच में उसकी अगर आयु है तभी वो इस योजना का पात्र हो सकता है। यानी कि जिसकी मृत्यु हुई है, जो मुखिया की मृत्यु हुई है, उसकी आयु जो है मृत्यु के दिनांक, यानी कि जिस डेट में उसकी मृत्यु हुई है, मृत्यु दिनांक को 18 से अधिक और 60 वर्ष से कम उसकी आयु होनी चाहिए, ठीक है। इसमें लाभ क्या मिलेगा, यानी कि जो उसके वारिस है उसको बीस हजार रुपए एक मुश्त प्रदान किया जाता है, ठीक है। बीस हजार रुपए की राशि इसमें एक मुश्त प्रदान की जाती है। वित्तीय वर्ष 2020-21 में 8060 हितग्राही जो है इससे योजना का, इस योजना से लाभान्वित हुए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपकी विधवा पेंशन योजना। केंद्र ध्यान दीजिएगा, ये प्रारंभ हुआ था फरवरी 2009 से ये योजना संचालित है। इस योजना का उद्देश्य क्या है? गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन करने वाली विधवाओं को, ऐसी महिलाएं जिनके पति की मृत्यु हो चुकी है, प्रदान करना। इसके लिए पात्र कौन होंगे? इसके लिए पात्र होंगे 40 से आपके 79, 40 टू 79 आयु वर्ग की विधवा। अभी हमने देखा था इससे पहले, ध्यान देंगे, देखिए इससे पहले अभी जो है हमने एक और योजना पढ़ा था, ये सुखद सहारा योजना, इस सुखद सहारा योजना में 18 से उनचालीस वर्ष आयु वर्ग दिया गया है। 18 से उनचालीस वर्ष आयु वर्ग की विधवा जिन्हें सुखद सहारा योजना के अंतर्गत योजना का लाभ मिलेगा। यह राज्य शासन की योजना है। लेकिन ऐसी महिलाएं जिनकी आयु उनचालीस वर्ष से अधिक हो चुकी है, उन्हें फिर केंद्र सरकार की योजना इंदिरा इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी विधवा पेंशन योजना का लाभ मिलेगा। यह राज्य शासन की योजना है। अठारह से उनचालीस वर्ष आयु वर्ग की जो विधवा है, जिनकी आयु जो है अठारह से उनचालीस वर्ष है, उन्हें राज्य सरकार की सुखद सहारा योजना का लाभ मिलेगा। अगर उनकी आयु उनचालीस से ज्यादा हो गई यानी कि चालीस हो गई, तो उन्हें केंद्र सरकार की इंदिरा गांधी विधवा पेंशन योजना का लाभ मिलेगा। ठीक है, देखिए चालीस वर्ष से आपका सेवेंटी, फोर्टी टू सेवेंटी नाइन आयु वर्ग की विधवा महिला इसके लिए पात्र होंगे। इसमें राशि वही मिलेगी जो आपके सुखद सहारा योजना के अंतर्गत था, वही राशि मिलेगा साढ़े तीन सौ रुपए, लेकिन वो राज्य सरकार का था और ये केंद्र सरकार का है। इसमें केंद्र का हिस्सा रहेगा आपका तीन सौ रुपए और राज्य का हिस्सा रहेगा पचास रुपए। वित्तीय वर्ष दो हजार बीस इक्कीस में वन पॉइंट नाइन फोर लाख हितग्राही जो है इस योजना से लाभान्वित हुए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए मुख्यमंत्री पेंशन योजना, मुख्यमंत्री योजना। देखिए मुख्यमंत्री पेंशन योजना क्या है? छत्तीसगढ़ शासन द्वारा वित्तीय वर्ष दो हजार अठारह उन्नीस से सामाजिक अंतर्गत मुख्यमंत्री पेंशन योजना दो हजार अठारह प्रारंभ किया गया, प्रारंभ कर रहा है। इस योजना में सामाजिक आर्थिक जाति जन के आधार पर सूचीबद्ध वरिष्ठ, ठीक है, सूचीबद्ध वरिष्ठ वरिष्ठ नागरिकों एवं विधवा परित्यक्त महिलाओं को किया गया है। यह वर्तमान में संचालित राष्ट्रीय एवं राज्य पेंशन योजना के अतिरिक्त योजना है। यानी कि ये क्या है, देखिए जो जितने भी योजनाएं अभी तक हमने पढ़ा है, अगर कोई एक व्यक्ति जिसे चल रही योजनाओं में से किसी भी एक योजना का लाभ नहीं मिल रहा, वो मुख्यमंत्री पेंशन योजना का लाभ ले सकता है। देखिए क्या है कि जो योजनाएं चल रही है वो जनगणना दो हज़ार ग्यारह के आंकड़ों के ऊपर डिपेंड करता है। आपके सामाजिक आर्थिक जा, जाति जनगणना दो हज़ार ग्यारह की सर्वे सूची के आधार पर सूचीबद्ध है वो, ठीक। तो उस कारण से बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें आपकी उन योजनाओं का लाभ नहीं मिल पा रहा। तो ऐसे लोग जो बाकी चल रही योजना से, यानी कि इंदिरा गांधी वृद्धावस्था पेंशन योजना, निशक्त जन सॉरी आपका सुखद सहारा योजना, ये ये सब जो योजनाएं चल रही है उन पर उनको नहीं मिल लाया गया है आपका मुख्यमंत्री पेंशन योजना। इसकी शर्त क्या है कि इन्हें किसी भी अन्य योजना प्राप्त नहीं हो रहा, ठीक है। वरिष्ठ नागरिक यानी कि वृद्धावस्था पेंशन योजना, विधवा पेंशन योजना जो कि केंद्र सरकार की इतनी सारी चल रही है, लेकिन बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो उन बाकी सभी चल रही योजनाओं से वंचित है।
लिए लाया गया है आपका मुख्यमंत्री पेंशन योजना। मुख्यमंत्री पेंशन योजना जो है ये वरिष्ठ नागरिक और विधवा एवं परित्यक्त महिलाओं को लक्षित किया गया है। यह योजना वर्तमान में चल वर्तमान में संचालित राष्ट्रीय एवं राज्य पेंशन योजना के अतिरिक्त योजना है। यानी कि अगर जो है इसमें जो हितग्राही होंगे वो अन्य किसी भी चल रही योजना के लिए पात्र नहीं है, उस कंडीशन में उन्हें इस योजना का लाभ मिलेगा। ठीक है, तो यह है आपका मुख्यमंत्री पेंशन योजना। अब देखिए इस योजना के अंतर्गत पात्र कौन होंगे। सबसे पहले छत्तीसगढ़ के मूल निवासी हो, 60 वर्ष से अधिक आयु के वृद्ध व्यक्ति, 18 वर्ष या उससे अधिक आयु की विधवा एवं परित्यक्त महिला, क्योंकि ये योजना किसके लिए है? ये योजना वरिष्ठ नागरिक, विधवा एवं परित्यक्त महिला के लिए। तो 60 वर्ष से अधिक आयु के वृद्ध तथा 18 वर्ष से अधिक आयु की विधवा एवं परित्यक्त महिला जो है उन्हें इस योजना का लाभ मिलेगा। और कंडीशन वही है कि प्रदेश में चल रही किसी भी अन्य राष्ट्रीय एवं राज्य शासन की योजना के वो लाभार्थी ना हो, उस कंडीशन में उन्हें इस योजना का लाभ मिलेगा। इसमें साढ़े तीन सौ रुपए प्रति माह मिलेगा, ये राज्य शासन की योजना है। वित्तीय वर्ष दो हजार बीस इक्कीस की स्थिति में 4.55 लाख जो हितग्राही है इस योजना से लाभान्वित हुए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका इंदिरा गांधी निशक्त जन पेंशन योजना। इंदिरा गांधी निशक्त जन पेंशन योजना नाम से ही स्पष्ट है, आपकी केंद्र सरकार की योजना है। इस योजना में गरीबी रेखा के नीचे नीचे जीवन व्यापन करने वाले गंभीर एवं बहुनिशक्त जन, ठीक है, गंभीर एवं बहुनिशक्त जन व्यक्ति जो है इस योजना के लिए पात्र हो, इस योजना के लाभार्थी होंगे। इसका मुख्य इस, इसमें जो है पात्रता क्या है, 18 से आपका 18 टू 79 आयु वर्ग के गंभीर एवं बहुनिशक्त जन, यानी कि जो है बहुनिशक्त जन का मतलब जो आपके किसी के हाथ नहीं है, किसी के दोनों पैर नहीं है, ये क्या हो गया, बहुनिशक्त जन हो गया। ठीक है, तो ये वो बोला जा रहा है गंभीर एवं बहुनिशक्त जन। इसमें जो है पांच सौ रुपये प्रति माह प्रदान किया जाएगा, जिसमें तीन सौ रुपए केंद्र का और दो सौ रुपए जो है राज्य का अंश होगा। वित्तीय वर्ष 2020-21 में बत्तीस हजार दो सौ ग्यारह जो है लाभार्थी हितग्राही लाभान्वित हुए हैं। ठीक, तो ये है आपका इंदिरा गांधी राष्ट्रीय निशक्तजन पेंशन योजना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मुख्यमंत्री तीर्थ व्रत योजना। मुख्यमंत्री तीर्थ व्रत योजना, ये योजना कोई नई योजना नहीं है, ये पहले से ही हमारे प्रदेश में चल रही मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना का नया नवीनतम नाम है। मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना जो है ये वर्ष 2012 से हमारे प्रदेश में चल रहा है। इसका उद्देश्य है जीवन काल में एक बार तीर्थ यात्रा करना। पात्रता क्या है, छत्तीसगढ़ का स्थायी निवासी हो, 60 वर्ष से वृद्धों को यहां पे तीर्थ यात्रा कराया जाएगा, 60 वर्ष से आयु अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिक हो और साथ ही साथ निशक्त जन, यानी कि जो योजना है ये वृद्ध व्यक्ति और निशक्त जनों के लिए, निशक्त जनों के लिए ये योजना है। 60 वर्ष से अधिक आयु का आयु के 80% बीपीएल कार्डधारी तथा 20% एपीएल कार्डधारी जो आयकर दाता नहीं है। ठीक है, इस योजना के अंतर्गत जो आपके वृद्ध व्यक्ति है 60 वर्ष से अधिक आयु के, उसमें से जो है 80% जो है वो बीपीएल कार्ड यानी कि बिलो the poverty line और 20% जो है वो एपीएल कार्डधारी होंगे जो आयकर दाता नहीं है, यानी कि आईटीआर फाइल नहीं करते। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका सामर्थ्य विकास योजना। सामर्थ्य विकास योजना, ये भी आया हुआ प्रश्न है एग्जाम में एक बार का।
राज्य के समस्त पात्र निशक्त जनों को कृत्रिम अंग सहायक उपकरण उपलब्ध कराना, यानी कि अगर मान लीजिए किसी का पैर नहीं है, ठीक है, या पूर्ण रूप से विकसित नहीं हुआ है, या किसी दुर्घटना में उनका पैर काट दिया गया है, तो उन्हें कृत्रिम कृत्रिम अंग प्रदान करना, यानी कि कृत्रिम पैर, कृत्रिम हाथ, उन्हें जो है कृत्रिम अंग या सहायक उपकरण उपलब्ध कराया जाता है सामर्थ्य विकास योजना के अंतर्गत, ठीक है। इसमें पात्र कौन होंगे? छत्तीसगढ़ के निवासी हो, निशक्त जन जो 40% या उससे अधिक हो, यानी कि जो उनकी निशक्तता है वो 40% या उससे अधिक हो, माता पिता अभिभावक की मासिक आय आठ हजार रुपए प्रति माह से कम हो, उन्हें ही इस योजना का लाभ मिलेगा। लाभान्वित कौन होंगे? अधिकतम 6900 तक की राशि के कृत्रिम अंग उपकरण प्रदान किए जाएंगे, यानी कि उन्हें कृत्रिम अंग तो दिया जाएगा लेकिन उसका कॉस्ट जो है वो 6900 से अधिक नहीं होना चाहिए। ये है आपका सामर्थ्य विकास योजना, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल। अब देखिए इसका तो वैसे कोई ज्यादा क्वेश्चन बनेगा नहीं, लेकिन हाँ टॉपिक में है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल में सबसे पहले नंबर पर है स्वदेश दर्शन योजना। स्वदेश दर्शन योजना, ट्राइबल टूरिज्म सर्किट। अब स्वदेश दर्शन योजना क्या है? देखिए स्वदेश दर्शन योजना ये प्रारंभ किया गया था आपके वर्ष 2014-15 में। इसके अंतर्गत अलग अलग थीम पर अलग अलग परिपथ बनाया जा रहा है, अलग अलग सर्किट बनाया जा रहा है केंद्र सरकार के द्वारा। जैसे कि गौतम बुद्ध के लिए बौद्ध circuit, Jain circuit, Ramayan circuit, Mahabharat circuit, tribal circuit, अलग अलग सर्किट बनाया जा रहा है। तो इसमें जो है स्वदेश दर्शन योजना के अंतर्गत जो अलग अलग थीम पे जो सर्किट, जो आपका पथ बनाया जा रहा है, उसमें केंद्र सरकार की इस स्वदेश दर्शन योजना के अंतर्गत हमारे छत्तीसगढ़ में ट्राइबल टूरिज्म सर्किट विकसित किया जा रहा है, ठीक है। पर्यटन, इसका उद्देश्य क्या है? पर्यटन अनुभव को समृद्ध बनाना, रोजगार के अवसर वृद्धि करना तथा देश में थीम आधारित, थीम आधारित जैसे कि मैंने आपको बताया, थीम आधारित जैसे कि रामायण परिपथ, महाभारत परिपथ, बौद्ध परिपथ, जैन परिपथ, ट्राइबल परिपथ, ये सभी सभी थीम है। थीम आधारित पर्यटन सर्किट का विकास करना। देखिए हमारा जो छत्तीसगढ़ है, Chhattisgarh tribal tourism circuit theme के अंतर्गत हमारे प्रदेश के तेरह प्रमुख पर्यटन स्थलों का चयन किया गया है। पहला चीज तो ये कि जो स्वदेश दर्शन योजना की जो अलग अलग थीम है उसमें हमारे छत्तीसगढ़ में आपका ट्राइबल टूरिज्म सर्किट यहां पे विकसित किया जाएगा। और इस ट्राइबल टूरिज्म सर्किट सर्किट के अंतर्गत हमारे प्रदेश में टोटल तेरह तेरह आपके प्रमुख पर्यटन स्थल का चयन हुआ है। अब ये तेरह प्रमुख पर्यटन स्थल कौन कौन से है? जशपुर, कुनकुरी, मैनपाट, कमले, कमलेश्वरपुर, महेश महेशपुर, कुरदर, सरोदा दादर, गंगरेल, कोंडागांव, नथिया नवागांव, जगदलपुर, चित्रकूट, तीरथगढ़, ये सभी के सभी जो है आपके टोटल तेरह पर्यटन स्थल है। इन्हें आपस में जोड़ा जाएगा एक सर्किट बना करके, एक पथ बना करके, ठीक है। अब देखिए इसमें जो है अभी तक नौ स्थानों का कार्य पूर्ण हो चुका है। इस सर्किट में लगभग नब्बे परसेंट काम पूरा हो चुका है, ठीक है। नाइन्टी परसेंट काम जो है इस ट्राइबल टूरिज्म सर्किट का पूरा हो चुका है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका प्रसाद योजना। ये काफी पहले से चले आ रहा है प्रसाद योजना। प्रसाद योजना क्या है? प्रसाद योजना एक आपका स्ट्रक्चर है, श्री यंत्र पिलग्रिम फैसिलिटेशन सेंटर, ठीक है। ये जो आपका श्री यंत्र, श्री यंत्र के आकार का एक आपका पिलग्रिम फैसिलिटेशन सेंटर बनाया जा रहा है। ये कहां पे स्थापित होगा? ये राजनांदगांव के डोंगरगढ़ में, राजनांदगांव के डोंगरगढ़ में ये बनाया जा रहा है। ये जो आपका प्रसाद योजना के अंतर्गत जो श्री यंत्र के आकार का एक इमारत बनाया जा रहा है वो डोंगरगढ़ की पहाड़ी, प्रज्ञागिरी की पहाड़ी तथा चंद्रगिरी की पहाड़ी के मध्य बनाया जा रहा है। इस परियोजना की जो लागत है वो है आपके 43.33 करोड़। देखिए केंद्र सरकार की प्रसाद योजना, प्रसाद योजना के अंतर्गत चिन्हित जमीन में ऐसा स्ट्रक्चर खड़ा होगा जो डोंगरगढ़ की पहाड़ी, प्रज्ञागिरी की पहाड़ी तथा चंद्रपुर की पहाड़ी में चढ़ करके देखने पर श्री यंत्र के समान दिखाई देगा। यानी कि पहाड़ी में अगर हम टॉप व्यू उसका देखेंगे तो वो एक श्री यंत्र के जैसे दिखाई देगा, ठीक है। तो ये है आपका श्री यंत्र। बस आपसे ये पूछा जाएगा कि प्रसाद योजना के अंतर्गत श्री यंत्र कहां पर स्थापित किया जा रहा है, श्री यंत्र के जैसा स्ट्रक्चर कहां स्थापित हो रहा है, तो ये हो रहा है आपके डोंगरगढ़ में, ठीक है। इसके अलावा देखें तो इसमें जो है भूतल में आपका प्रसादी व्यवस्था होगी, द्वितीय तल में तीर्थयात्रियों के ठहरने की व्यवस्था, पुस्तकालय आदि यहां पर होंगे, ठीक। अब देखिए एक लास्ट है जिससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, यह है छत्तीसगढ़ में चिन्हित पर्यटन स्थल। अब देखिए पर्यटन मंडल के द्वारा अभी तक हमारे प्रदेश में टोटल 128 जो है स्थान ये पर्यटन स्थल के रूप में चिन्हित है। ये एक बार का आया हुआ प्रश्न है, उस समय पर्यटन स्थलों की संख्या थी 117, ठीक है। आई थिंक आज से आज से दो साल पहले ये एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल के द्वारा छत्तीसगढ़ में चिन्हित पर्यटन स्थलों की संख्या कितनी है, तो उस समय 117 थी। अभी वर्तमान में कितनी है? ये है 128। प्राकृतिक गुफाएं, जलप्रपात, अभ्यारण्य, धार्मिक स्थल, जलाशय आदि जो है, इस प्रकार से जो आपके टोटल हमारे प्रदेश में 128 स्थल पर्यटन स्थल के रूप में चिन्हित है। ये क्वेश्चन दो साल पहले आया था, तो हो सकता है सेम क्वेश्चन रिपीट हो, लेकिन इस बार डाटा क्या है, चेंज होगा। डाटा है आपका 28। छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल द्वारा चिन्हित किया गया है। उद्देश्य क्या है? पर्यटकों को सुविधाओं के लिए प्रदेश में चुनिंदा पर्यटन स्थलों पर खान पान, आवास यानी कि सुविधा मुहैया कराना। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि इनकी संख्या कितनी है, यह है 128। तो ये था आपका अध्याय 16 सामाजिक सेवाएं, ठीक है, ठीक है। तो यहां पर होता है आपका छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण समाप्त। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल बनाए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।